हाय फ्रेंड्स, मैं राजेश कुमार कॉन्सेप्ट मैनेजमेंट में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं फिर से समान्य अध्ययन का चौथा पार्ट लेकर प्रस्तुत हुआ हूं और इस पार्ट में मैं देखूंगा कि आजकल ट्रेंड्स बन गए हैं कि बहुत सारे एग्जाम में दो तीन क्वेश्चन कंप्यूटर से डाल ही देते हैं, जिसमें कंप्यूटर से और दो तीन टॉपिक से मैं पढ़ाऊंगा। इसमें कंप्यूटर रहेगा और इम्पोर्टेंट टॉपिक जैसे जैसे आएगा हम बताते जाएंगे। तो इससे रिलेटेड वीडियो इसमें है और इसमें लगभग सौ या डेढ़ सौ क्वेश्चन हम कवर करेंगे। तो यह मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो को आप देख रहे हैं और बहुत ही लाभान्वित हो रहे हैं। दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है और आपके रिवीजन के हिसाब से आप कितना पढ़ें ये मायने नहीं रखता, आप रिवीजन कितना करते हैं वो मायने रखता है। तो आने वाले जितने भी टॉप लेवल के एग्जाम हैं हमारे यहाँ बिहार में, जो बिहार दरोगा है, इंफोर्समेंट सब इंस्पेक्टर है, C G L, S S C C G L, B S S C C G L three है और B P S C, B P S C है, तो इसमें बहुत ही कारगर साबित होगी। तो दोस्तों, इतना चीज़ देते हुए आपसे ये विनती करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि बहुत कम सब्सक्राइबर हैं और इसमें मैं ज़्यादा कंटेंट डालना चाहता हूँ, ज़्यादा मेहनत कराना चाहता हूँ और ख़ुद से भी करना चाहता हूँ। इसलिए दोस्तों, मेरा गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और नए नए दोस्तों में और नए नए ग्रुप में नए नए फ्रेंड्स के बाद शेयर करें ताकि चैनल का प्रचार प्रसार हो। तो आइए दोस्तों, आ, हम चलते हैं आज के टॉपिक की ओर। तो कंप्यूटर से पहले टॉपिक में हम देखेंगे एक नंबर क्वेश्चन से। तो इसमें है कि कंप्यूटर एक मशीन है, इसका उत्तर हम देखेंगे। कंप्यूटर एक मशीन है, बताइए इसका उत्तर क्या होगा। कंप्यूटर क्या है? तो एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। आधुनिक कंप्यूटर के पिता किसे कहा जाता है? तो चार्ल्स बैबेज को कहा जाता है। तीसरा है, प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था तो इनिक, इनियक, इनियक, E N I S A C, E N I S C, ENIAC था। <clears throat> इसके बाद हम देखते हैं प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किया था, किसने किया था? तो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार जेपी एलॉट तथा जॉन मौचली ने किया था। कब किया था? 1946 में किया था, जॉन मौचली। इसके बाद है प्रथम डिजिटल कंप्यूटर कौन सा था? प्रथम डिजिटल कंप्यूटर था डिजिटल डिजिटल कंप्यूटर यूनिवेक था, यूनिवेक था, यूनिवेक, याद रखें यूनिवेक। इसके बाद हम छठा क्वेश्चन चलते हैं। तो छठा क्वेश्चन में है सबसे पहला कैलकुलेटिंग डिवाइस था कौन सा नाम, कहाँ चीनियों ने सबसे पहला कैलकुलेटिंग डिवाइस कहाँ से था? तो चीनियों के द्वारा दिए, नहीं नहीं, इसका छठा सबसे पहला कैलकुलेटिंग डिवाइस था, ओ इसका उत्तर है एबाकस है, एबाकस सबसे पहला कैलकुलेटिंग डिवाइस था कौन? तो एबाकस था। इसके बाद सात नंबर में एबाकस से माप मापक यंत्र का आविष्कार किया था। एबाकस जो था कैलकुलेटर में अबाकस उसका माप उसका मापक यंत्र का आविष्कार किसने किया था? तो चीनियों ने किया था।
इसके बाद कैलकुलेटर का आविष्कार किया था, किसने किया था? तो पास्कल ने किए थे और ये फ्रांसीसी थे, उन्नीस सौ सोलह सौ बाईस में किए थे, सोलह बाईस में किए थे। इसके बाद आता है भारत में निर्मित पहला कंप्यूटर कौन है? भारत में निर्मित पहला कंप्यूटर सिद्धार्थ है। लघु गणक लघु गणक जो लॉगरिथम होता है उसका आविष्कार किया था, किसने किया था? तो जॉन नेपियर ने किया था। कब किया था? तो सोलह सौ चौदह ईस्वी में किया था। इसके बाद ग्यारह नंबर क्वेश्चन हम देखेंगे। ग्यारह नंबर है तो आधुनिक कंप्यूटर की सर्वप्रथम खोज हुई थी, आधुनिक मॉडर्न कंप्यूटर की खोज हुई थी, कब हुई थी? तो 1946 में हुई थी। भारत पर भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर है तो परम है, परम पदम है। उसके बाद तेरह नंबर में आता है परम पदम कंप्यूटर का विकास किया गया था, ये C dash C DAC D S C C DAC के द्वारा किया गया था और पुणे से थे, सी डैक पुणे से थे, उनके द्वारा। कंप्यूटर साक्षरता दिवस के रूप में मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? तो कंप्यूटर साक्षरता दिवस दो दिसंबर को मनाया जाता है, दो दिसंबर याद रखें। और पंद्रह नंबर है सबसे बड़ा कंप्यूटर नेटवर्क है इंटरनेट है, इंटरनेट से माध्यम से ही सब चीज़ होता है। विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर था, कौन सा था? तो क्रे के वन, क्रेके वन एस, क्रेके वन एस नाम याद करें, क्रेके वन, इसका निर्माण उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में हुआ था। चलिए इसके बाद सोलह नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम। सोलह नंबर क्वेश्चन में कहता है कि विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर के वन एस ये तो हो गया। भारत का प्रथम प्रथम कंप्यूटर सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियासी को लगाया गया। कहाँ पे लगाया गया? तो बेंगलुरु के प्रधान डाकघर में लगाया गया। सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियासी को बेंगलुरु के प्रधान डाकघर में लगाया गया। उसके बाद अठारह नंबर इंटरनेट का प्रयोग सबसे पहले कब हुआ था? तो इंटरनेट का पहले प्रयोग अमेरिका के रक्षा अनुसंधान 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 में हुआ था, अनु अमेरिका में हुआ था। सबसे शॉर्टकट में याद करें। कंप्यूटर विज्ञान में पीएचडी करने वाले प्रथम भारतीय का नाम बताइए। तो उनका नाम doctor doctor Raj Reddy, doctor Raj Reddy. चलिए बीस number question, W W W का पूर्ण रूप है world wide world wide web. चलिए आते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन पे। इक्कीस नंबर में है world wide web, world wide web यानी डब्ल्यू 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 के आविष्कारक तथा प्रवर्तक हैं कौन है? तो Tim Berners Tim Bern Tim Berners Lee, Tim Berners Lee. Computer में प्रयुक्त होने वाले आईसी चिप बना होता है किसी का? तो सिलिकॉन का बना होता है। ट्वेंटी थ्री है भारत का सिलिकॉन वैली बेंगलोर में है। चलिए कंप्यूटर का मस्तिष्क ब्रेन किसे कहते हैं? तो सीपीयू को कहते हैं। सीपीयू का पूरा नाम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है।
<clears throat> चलिए इसके बाद हम देखते हैं सीपीयू का हो गया। और 26 में है एक मेगाबाइट बराबर होता है, तो एक मेगाबाइट दस सौ चौबीस किलोबाइट के बराबर होता है। एक गीगाबाइट बराबर होता है तो एक गीगाबाइट दस सौ चौबीस मेगाबाइट के बराबर होता है। ये होता है दस चौबीस, दस चौबीस किलोबाइट, ये होता है दस चौबीस, दस चौबीस मेगाबाइट के बराबर होता है। चलिए इसके बाद हम देखेंगे ट्वेंटी एट देखेंगे लैन का पूर्ण रूप क्या है। लैन तो लोकल एरिया नेटवर्क इसको हम बोलते हैं। उसका वैन का क्या है, WAN V N wide area network, local area network, wide area network. इसके बाद तीस नंबर है प्रोग्रामिंग हेतु विकसित प्रथम भाषा है। प्रोग्रामिंग हेतु विकसित प्रथम भाषा क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्ट्रॉन, फोर्ट्रॉन है। उसके बाद थर्टी वन में आते हैं कंप्यूटर अपने परिणाम को परिमाणों को भविष्य हेतु सुरक्षित रखता है। कंप्यूटर अपने परमाणु को भविष्य हेतु सुरक्षित रहता है, रखता है, मेमोरी में रखता है। कहाँ पे रखता है, मेमोरी में रखता है। बत्तीस नंबर में आते हैं रैम का विस्तृत रूप क्या है, तो रैम, रैम का भी रैंडम एक्सेस मेमोरी। चलिए उसके बाद रोम में आते हैं, रोम का भी पूर्ण रूप, पूर्ण रूप क्या है, तो रीड ओनली मेमोरी इसका फुल फॉर्म होता है। उसका चौंतीस नंबर कंप्यूटर बंद तथा चालू करने की प्रक्रिया क्या कहलाता है, तो बंद चालू करने की प्रक्रिया को शट डाउन, बंद करने की प्रक्रिया और चालू करने की पुट, बूट, बूट अप कहते हैं, बूट अप, शट डाउन और बूट अप कहते हैं। इसका पैंतीस में इंटरनेट की शुरुआत हुई थी। इंटरनेट की शुरुआत उन्नीस सौ पचपन में हुई थी, उन्नीस सौ पंचानवे में, नाइन्टी फाइव में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई थी, उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी, याद कर लें इसे। मॉनिटर का अन्य नाम है, मॉनिटर का अन्य दूसरा नाम क्या है, तो वीडीयू है, विजुअल डिस्प्ले यूनिट, वीडीयू इसको बोलते हैं। उसके बाद सैंतीस नंबर में कीबोर्ड में बटन तथा फंक्शन की, बटन तथा फंक्शन की कितने होती है, तो बटन की एक सौ एक होती है और फंक्शन की बारह होती है, एक सौ एक और फंक्शन की होती है बारह। चलिए अड़तीस नंबर देखते हैं, थर्टी एट नंबर देखते हैं। थर्टी एट में कहता है कि इंटरनेट का सम्राट, किंग ऑफ इंटरनेट कहा जाता है किसे, तो मासायोगी, मासायोशी सन को, मासायोशी सन को king of king of internet कहा जाता है, मासायोशी सन को कहते हैं। उसके बाद में आते हैं एम आई सी आर, मीकर शब्द का प्रयोग का अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है magnetic ink, magnetic ink character ink, magnetic ink character ink recognition, magnetic ink character ink recognition. चलिए उसके बाद चालीस नंबर में आते हैं A S C I L, A S C I, A S C I, A S C I L का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसका उत्तर होता है एट बाइट्स, कि नहीं किसके बराबर होता है, A S C I L किसके बराबर होता है, तो ये होता है ये एट बाइट्स के बराबर होता है। उसके बाद में है इकतालीस नंबर है, सी डी रोम का पूर्ण रूप है। सी डी रोम का फुल फॉर्म पूछ रहा है यहाँ पे, तो इसका फुल फॉर्म होता है compact disc read only memory, compact disc या रीड ओनली मेमोरी। चलिए बयालीस में आते हैं, चुंबकीय डिस्क पर परत होती है। चुंबकीय डिस्क पर किसकी परत होती है, तो आयरन ऑक्साइड की परत होती है, आयरन ऑक्साइड ऑक्साइड की परत होती है। चलिए इसके बाद फोर्टी थ्री में आते हैं। फोर्टी थ्री हमारा क्या कहता है कि फोर्टी थ्री कहता है कि बाइनरी नंबर सिस्टम में प्रयोग होता है क्या, तो जीरो तथा वन का प्रयोग करते हैं, जीरो और वन का प्रयोग करते हैं। चलिए फोर्टी फोर में आते हैं, फोर्टी कंप्यूटर में वायरस होता है, तो वायरस एक प्रोग्राम होता है। इसके बाद फोर्टी फाइव में आते हैं, world wide web W W W का आविष्कार हुआ था, कब हुआ था, उन्नीस सौ नवासी से नब्बे के बीच में हुआ था, नवासी से नब्बे के बीच। उसका फ्लॉपी का साइज होता है कितना, तो three three point two five three point two five inch से इंच तथा five point two five inch, तीन दशमलव दो पाँच इंच तथा पाँच दशमलव दो पाँच इंच। चलिए उसका फोर्टी सेवन में आता है, सी पी और मेन मेमोरी के गति को एक समान रखने के लिए एक समान रखने के लिए एक समान रखने के लिए प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है, तो इसका इसका कैच मेमोरी का प्रयोग होता है, कैच मेमोरी, कैच मेमोरी याद रखें। फोर्टी एट कम्प्यूटर नेटवर्क में संपर्क जोड़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, तो लॉग आउट कहते हैं, लॉग आउट कहते हैं, संपर्क तोड़ने की, सॉरी जोड़ने की नहीं तोड़ने की। ऑपरेटिंग सिस्टम में प्रयुक्त होने वाली मेमोरी क्या है, तो इसका रैम होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम में रैम का प्रयोग हो, होता है। चलिए उसके बाद में पचास नंबर में तो कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान है किनका है, तो वान न्यूमन न्यूयॉर्क का है, उनका सबसे अधिक योगदान है। उसका फिफ्टी वन में आते हैं, भारत में नई कंप्यूटर नीति की घोषणा की गई थी। नई कंप्यूटर नीति की घोषणा भारत में कब की गई थी, तो एटी नाइन में की गई थी, उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। कंप्यूटर में प्रोग्राम कंप्यूटर में प्रोग्राम की सूची को क्या कहा जाता है, तो प्रोग्राम की सूची को मेनू कहा जाता है, मेन्यू कहा जाता है। इसके बाद राजीव गांधी कंप्यूटर विश्वविद्यालय स्थित है, कहाँ पे स्थित है, तो हैदराबाद में स्थित है। कंप्यूटर डंप होने का क्या कारण होता है, कंप्यूटर डंप होने का क्या कारण होता है, तो इसका डंप होने का एक ही कारण है, वायरस। चलिए पचपन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पचपन नंबर में कंप्यूटर वायरस होता है, तो कंप्यूटर वायरस एक हार्डवेयर होता है। उसके बाद कंप्यूटर का भौतिक बनावट क्या कहलाता है, भौतिक उसका जो बनावट होता है तो उसे हम हार्डवेयर कहते हैं। इसका कंप्यूटर वायरस को क्या कहते हैं, एक डिस्ट्रक्टिव प्रोग्राम कहते हैं। वायरस को एक डिस्ट्रक्टिव प्रोग्राम है और इसका भौतिक बनावट हार्डवेयर उसको कहते हैं। हार्ड डिस्क की गति मापी जाती है किसमें, तो हार्ड डिस्क की गति आरपीएम में मापी जाती है। एक बाइट बराबर होता है, एक बाइट कितने के बराबर होता है, तो एट बिट्स के बराबर होता है। उसके बाद अंग्रे अंग्रेजी के समान कंप्यूटर का उच्च स्तरीय भाषा है, अंग्रेजी के समान इसका उच्च स्तरीय भाषा कोबोल है, कोबोल है। उसके बाद IBM international business machine है, क्या है? IBM international business machine इसका फुल फॉर्म होता है। तो यह है एक कंप्यूटर कंपनी है उन्नीस, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में हुई थी। चलिए उसके बाद सिक्सटी वन हम देखते हैं। सिक्सटी वन में कह रहा है कि कंप्यूटर का मुख्य पृष्ठ कहलाता है, तो इसका मुख्य पृष्ठ डेस्कटॉप उसको बोलते हैं, हाँ डेस्कटॉप ही बोलते हैं, डेस्कटॉप, ठीक है। बासठ में कंप्यूटर, प्रथम कंप्यूटर रिजर्वेशन पद्धति कब लागू हुई? कंप्यूटर रिजर्वेशन पद्धति नई दिल्ली में लागू हुई थी, नई दिल्ली में। विश्व में सर्वाधिक कंप्यूटर वाला देश कौन सा है? तो अमेरिका है। विश्व का सबसे पहला कंप्यूटर को बनाया गया था, पहला कंप्यूटर, पहला कंप्यूटर सीमोर में बनाया गया था, और सीमोर अमेरिका में ही होना चाहिए, अमेरिका में ही है। चलिए उसके बाद देखते हैं अति उच्च स्तरीय भाषा का निम्न स्तरीय भाषा में अनुवाद करता है, कौन सा करता है डिवाइस? तो ये कंपाइलर के द्वारा किया जाता है, कंपाइलर। उसके बाद सिक्सटी फाइव, सिक्सटी सिक्स कंप्यूटर शब्द का हिंदी नाम होता है, इसका हिंदी में इसको क्या कहते हैं? बहुत लोग हिंदी नहीं जानते हैं, जबकि हिंदी जानना चाहिए। तो हिंदी उसका संगणक होता है, संगणक। इसके बाद सिक्सटी सेवन में आते हैं। सिक्सटी सेवन में कह रहा है कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति आई उन्नीस सौ साठ में आई, उन्नीस सौ साठ में इसका। उसके बाद सिक्सटी एट में आता है कंप्यूटर अशुद्धि तथा कंप्यूटर अशुद्धि तथा अशुद्धि को ठीक करना क्या कहलाता है? तो बग या डीबग कहते हैं। अशुद्धि तथा कंप्यूटर अशुद्धि तथा अशुद्धि को बग या डीबग कहते हैं। डीओएस और विंडोज एक प्रकार का क्या है? तो एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है। विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा है? तो तेज कंप्यूटर थ्री सॉरी सबसे तेज कंप्यूटर उसको बोलते हैं T three A, T three A A. चलिए उसके बाद हम आते हैं, सबसे तेज कंप्यूटर हो गया। उसके बाद हम सेवेंटी वन पाएंगे। सेवेंटी वन एक उच्च उच्च स्तरीय भाषा में लिखे प्रोग्राम का मशीन भाषा के रूप में क्या नियंत्रण निरूपण करता है, इसको रूपांतरण करता है, तो इसको हम बोलते हैं सर्च प्रोग्राम बोलते हैं, सर्च प्रोग्राम। चलिए उसके बाद सेवेंटी टू में आता है माउस, कीबोर्ड तथा जॉय स्टिक, स्कैनर तथा लाइट पेन इस किसका उदाहरण है? तो ये उदाहरण है इनपुट डिवाइस का उदाहरण है। चलिए इसके बाद सेवेंटी थ्री में प्रिंटर तथा मनी प्रिंटर किसका उदाहरण है? तो आउटपुट डिवाइस का, मनी इस प्रिंटर तथा आउट ये सब मनी प्रिंटर आउटपुट डिवाइस का उदाहरण है, क्योंकि बाहर निकलता है इसे प्रिंट करके। और सेवेंटी फोर में आता है डाटा को सुरक्षित रखने का तरीका क्या होता है? तो सुरक्षित रखने का तरीका क्या होता है?
ये बताएं दोस्तों, कमेंट करें, कुछ क्वेश्चन आप भी बताइए। तो इसको हम बता रहे हैं बैकअप प्लान कहते हैं इसको, बैकअप प्लान। चलिए उसके बाद में आता है वाई टू के वाई टू के समस्या संबंधित है। वाई टू के किसकी समस्या से संबंधित है? तो कंप्यूटर की समस्या से संबंधित है। कंप्यूटर चैप्टर पढ़ रहे हैं तो कंप्यूटर के ना होगा। इसके बाद है आप सेवेंटी सिक्स होता है एशिया का दूसरा सबसे बड़ा कंप्यूटर, दूसरा सबसे बड़ा कंप्यूटर तो परम है, परम हन, परम थाउजेंड, परम थाउजेंड। इसके बाद सेवेंटी सेवन में आते हैं नॉर्टन है। ये नॉर्टन क्या है? तो नॉर्टन, नॉर्टन एक एंटीवायरस टूल होता है। उसके बाद अठहत्तर में इंटरनेट पर भेजा जाने वाला संदेश क्या कहलाता है? तो ईमेल कहते हैं, ईमेल इसको बोलते हैं। उसके बाद है एच टी एम एल का पूर्ण रूप यानी फुल फॉर्म क्या होता है? H T hyper text, hyper text markup language, hyper text markup language, इसको याद कर लें। एगो होता है H T T P, H T T hyper text, hyper text transfer protocol, hyper text transfer protocol, ये बहुत सारे एग्जाम में पूछे गए हैं और इसका हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज इसको बोलते हैं। चलिए उसके बाद हम देखते हैं 81 नंबर क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। 81 कहता है कि ए एल यू का पूर्ण फॉर्म अर्थमेटिकल लॉजिक यूनिट इसको बोलते हैं। उसके बाद में गैरी कास्पारोव को शतरंज में उन्नीस सौ सैंतीस में हराने वाला कौन सा कंप्यूटर है? तो D deep blue, deep blue, Garry Kasparov को शतरंज में उन्नीस सौ सैंतीस में हराने वाला कंप्यूटर डीप ब्लू है। उसके बाद है वाई टू के समस्या से प्रभावित विश्व का एकमात्र देश है। वाई टू के समस्या से प्रभावित, ये वाई टू के है क्या? तो एक कंप्यूटर वायरस है और इस, इस इसकी समस्या से प्रभावित देश है जाम्बिया है। और उसका basic B S I S I C, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है binary all purpose symbolic introduction code. Inter इसका फुल फॉर्म एक बार और सुने, बिजनर्स, सॉरी बिजनर्स इसका होता है, business all purpose, business all purpose symbolic, symbolic instruction code. इसके बाद होता है एक से अधिक कैरेक्टर समूह को क्या कहते हैं? एक से अधिक कैरेक्टर समूह को स्ट्रिंग कहते हैं। स्ट्रिंग, स्ट्रिंग ऑपरेशन नहीं किया जाता उसी को स्ट्रिंग कहते हैं। उसका A T C, C P U से अटैच टेम्पोररी स्टोरेज एरिया क्या कहलाता है? तो सी पी यू से जो अटैच होता है टेम्पोररी स्टोरेज एरिया उसको कब कथी कहते हैं? उसको क्या बोलते हैं? उसको बफर कहते हैं, बफर, बफर। चलिए दोस्तों अब मेरा फिर इसी सीरीज में कुछ दूसरा टॉपिक हम देखते हैं। तो इसमें बिल्कुल ही इम्पोर्टेंट टॉपिक हम टॉपिक हम देखेंगे जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों टाइम और मत जाइए, टाइम आते जाते रहता है, हमें पढ़ाई पे फोकस करनी है। चलिए इसमें हम देखते हैं विश्व के चारों ओर चक्कर लगाने वाला पहला व्यक्ति, तो पहला व्यक्ति विश्व के यानी वर्ल्ड के चारों ओर चक्कर मार दिया था तो फर्डिनेंड मैंग मैगलन, फर्डिनेंड मैगलन के नाम से इनको जानते हैं, मैगलन, फर्डिनेंड मैगलन। इसको ये कहाँ के थे? तो पुर्तगाल के थे। इसमें इस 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 एक से लेके हम बयालीस क्वेश्चन देखेंगे। इसमें भारत एवं विश्व के विश्व में प्रथम चीज़ क्या हुआ था उसी को देखेंगे इसमें हम। चलिए दूसरा नंबर देखते हैं, किसी देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री, महिला प्रधानमंत्री तो श्रीमाओ भंडार नायके, भंडार नायके, श्रीमाओ भंडार नायके, वो कहाँ की थी? तो श्रीलंका के, श्रीलंका की थी। तीसरा है माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला तो जुंको तेबई, कहाँ की थी? तो जापान की थी। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल तो Lord William Bentinck, Lord William Bentinck. पांचवा है भारत का अंतिम गवर्नर जनरल तो लॉर्ड कैनिंग, प्रथम लॉर्ड विलियम बेंटिंक और अंतिम लॉर्ड कैनिंग। भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री बताएं दोस्तों श्रीमती इंदिरा गांधी। इसके बाद सातवां नंबर हम देखते हैं, सात नंबर, सात नंबर में कहता है कि एवरेस्ट शिखर उन्नीस सौ तिरपन में आ, पर पहुंचने वाला पहला व्यक्ति कौन था एवरेस्ट शिखर पर बताएं? तो शेरपा तेंजिंग तथा एडमंड हिलेरी के नाम से इन्हें जाना जाता है, Sherpa Tenzing Edmund Hillary. Eight number में भारत आने वाला प्रथम अंग्रेज का नाम बताइए। तो हॉकिंस, जो कि जहांगीर के दरबार में आया था, ऐसे आया था अकबर से मिलने, लेकिन अकबर की डेथ हो गई थी उस समय, इसलिए जहांगीर जहांगीर के दरबार में ही पहुंचा वो। उसके बाद नाइन नंबर है संविधान निर्माण करने वाला प्रथम देश, इसका उत्तर है संयुक्त राज्य अमेरिका। यहाँ पे संविधान निर्माण हुआ था पहली बार। स्वतंत्र भारत के प्रथम एवं अंतिम गवर्नर जनरल का नाम बताइए। दस नंबर, स्वतंत्र भारत के प्रथम तथा अंतिम गवर्नर जनरल का नाम हमें चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। इसके बाद ग्यारह नंबर है स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल, इसका है लॉर्ड माउंटबेटन, लॉर्ड माउंटबेटन। बारह नंबर में हम जाएंगे, बारह नंबर कहता है कि भारत की प्रथम महिला राज्यपाल कौन है? महिला राज्यपाल सरोजिनी नायडू हैं, जो कि उत्तर प्रदेश से आती हैं, आती आती हैं। और इसके बाद तेरह नंबर में है आईसीएस की परीक्षा में सफल होने वाले पहले भारतीय ICS Satyendranath Tagore, Satyendranath Tagore ICS की परीक्षा में पहली बार में इन्होंने भारतीय होकर भी नाम परचम ला रहा था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम सभापति का नाम बताइए। तो व्योमेश चंद्र बनर्जी प्रथम सभापति। उसका प्रथम प्रथम फील्ड मार्शल की बात हो रही है तो प्रथम फील्ड मार्शल कौन है? जनरल मानेकशॉ। इसके बाद सोलह, इंग्लिश चैनल को पार करने वाला प्रथम भारतीय तो मिहिर सेन जी थे, जो इंग्लिश चैनल को पार कर गए थे वो भारतीय होके। तो आइए सत्रह में लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष का नाम बताइए। तो अध्यक्ष जीवी मावलंकर तथा उपाध्यक्ष शयनम अंग अंग आयंगर, शयनम आयंगर, अध्यक्ष जीवी मावलंकर तथा उपाध्यक्ष शयनम आयंगर। इसके बाद है प्रथम उपराष्ट्रपति का नाम बताइए। तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। भारत का प्रथम विमान वाहक पोत का नाम बताइए। विमान वाहक पोत बताएं। तो आईएनएस विक्रांत इसका नाम है। और भारत का प्रथम चुनाव आयुक्त का नाम बताइए, तो सुकुमार सेन है। और हम आएंगे 21 पे आते हैं, तो 21 में कह रहा है कि भारत भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम आ, मुस्लिम सभापति का नाम यहाँ पे पूछ रहा है। तो मुस्लिम सभापति कौन थे? तो मुस्लिम सभापति बदरुद्दीन तैयब जी। और भारत का प्रथम मुख्य न्यायाधीश का नाम बताइए, तो हीरालाल जे कानिया, हीरालाल जे कानिया। भारत का प्रथम प्राचीन विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय नालंदा विश्वविद्यालय। भारत की प्रथम महिला आईपीएस अधिकारी का नाम यहाँ पे पूछ रहा है, तो किरण बेदी जी हैं। और भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री का नाम बताइए, तो आ, महिला मुख्यमंत्री की बात होती है तो हम सुचेता कृपलानी बताएंगे। और ये कहाँ की थी? तो उत्तर प्रदेश की थी। चलिए उसके बाद हम देखेंगे सुचेता कृपलानी। चलिए उसके बाद हम देखेंगे 26 मिस वर्ल्ड तथा मिस यूनिवर्स बनने वाली पहली भारतीय महिला का नाम यहाँ पूछ रहा है। मिस वर्ल्ड मिस यूनिवर्स, तो मिस वर्ल्ड हम बताएंगे तो मिस वर्ल्ड रीता फारिया तथा मिस यूनिवर्स सुष्मिता सेन, जो कि इंडियन अभिनेत्री हैं, रीता फारिया और सुष्मिता सेन वर्ल्ड। और भारत की प्रथम महिला कांग्रेस अध्यक्ष का नाम बताइए, तो अति डॉक्टर एनी पस एनी बेसेंट। 28 नंबर में इंग्लिश चैनल पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला आरती साहा। इसके बाद है एवरेस्ट शिखर पर पहुंचने वाली पहला प्रथम भारतीय महिला, एवरेस्ट पर फतह करने वाली प्रथम भारतीय महिला का नाम हम फिर से सुनते हैं बछेंद्री पाल, बछेंद्री पाल। इसके बाद थर्टी नंबर पे हम जाएंगे। थर्टी नंबर का होता है स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री तथा उप प्रधानमंत्री। गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री दोनों आदमी की चर्चा हो रही है। तो गृह मंत्री हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे और उप प्रधानमंत्री भी वहीं थे। चलिए उसके बाद इकतीस में उत्तर ध्रुव पर पहुंचने वाली प्रथम महिला, उत्तरी ध्रुव जो होता है, उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव, तो उत्तरी ध्रुव पर प्रथम महिला कौन थी? तो मिस फ्रॉन थी, मिस फ्रॉन, इनका नाम याद कर लें, मिस फ्रॉन। इसका सिविल सेवा परीक्षा शुरू करने वाला पहला पहला देश कौन था? तो चीन था। चीन में सिविल सेवा परीक्षा पहली बार शुरू हुई थी। उसका उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति का नाम आप बताएं, तो उत्तरी ध्रुव पर रॉबर्ट पियरी, जो कहाँ के थे? तो यूएसए के थे और उन्नीस सौ उन्नीस सौ नौ में ये उत्तरी ध्रुव पर चढ़े थे। दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति का नाम बताइए। दक्षिण ध्रुव तो एमुंडसेन, एमुंडसेन उनका नाम है और वे कहाँ के थे? तो नॉर्वे के थे और 1911 में वे फतह किए थे। इसके बाद है थर्टी फाइव में हम देखेंगे, थर्टी फाइव में देखेंगे सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम महिला न्यायाधीश का नाम बताएं। सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम महिला न्यायाधीश की बात हो रही है तो फातिमा बीबी, सर्वोच्च न्यायालय के फातिमा बीबी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष अध्यक्ष <clears throat> जॉर्ज यूले, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष जॉर्ज यूले। स्वतंत्र भारत का प्रथम कमांडर इन चीफ, भारत की बात हो रही है तो स्वतंत्र भारत का प्रथम कमांडर इन चीफ है जनरल करियप्पा है, जनरल करियप्पा थे, हैं नहीं। अड़तीस नंबर में भारत की प्रथम महिला शासिका रजिया सुल्तान। चलिए थर्टी नाइन में आते हैं, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति का नाम बताएं तो आ, महिला राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, जो कि फिलहाल इनका कार्यकाल था, उनके बाद दो तीन गो राष्ट्रपति का चेंजिंग हुआ है। उसके बाद में हम चालीस नंबर आते हैं। चालीस नंबर में कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र महा संयुक्त राष्ट्र संघ महासभा की प्रथम महिला सभापति का नाम बताइए। संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा की प्रथम महिला सभापति यहाँ पे हो रही है तो श्रीमती विजया लक्ष्मी पंडित, वो कहाँ की थी? तो भारत की थी। विश्व की प्रथम महिला राष्ट्रपति का नाम यहाँ पर पूछ रहा है, विश्व की प्रथम महिला राष्ट्रपति, तो महिला राष्ट्रपति Maria Stella, Maria Stella, Maria Stella Isabel की थी। और बस इतना ही जानिए। भारत की प्रथम आईएएस महिला, आईएएस महिला अन्ना जॉर्ज, अन्ना जॉर्ज, इनका नाम सुन लें, अन्ना जॉर्ज, अन्ना जॉर्ज। तो आइए दोस्तों कुछ इसमें और खींचते हैं, क्योंकि थोड़ा सा वीडियो छोटा हो जाएगा और इसमें कम से कम डेढ़ सौ क्वेश्चन आना चाहिए, तभी मज़ा आएगा जाके। तो आज हम फिर से दूसरा टॉपिक इसमें एक लेके चलते हैं। तो इसमें भी लगभग बयालीस बयालीस पैंतालीस क्वेश्चन होंगे, बयालीस क्वेश्चन होंगे। और इसका, इस टॉपिक का नाम है भारत तथा विश्व में सबसे बड़ा, छोटा, ऊंचा और लंबा। सबसे बड़ा, बड़ा, छोटा, ऊंचा, लंबा। तो आइए देखते हैं, इसको देख लेते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा क्वेश्चन है कि लगभग सब लोग जानते हैं और सब लोग को जानना भी चाहिए। चलिए आते हैं, भारत की सबसे बड़ी तथा खारे जल की झील का नाम बताइए। सबसे बड़ी भी है और खारे जल की, तो चिल्का झील, और ये कहाँ पे है? तो उड़ीसा में, चिल्का झील उड़ीसा में। दूसरा हमें दूसरा क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी तथा खारे जल की झील का नाम बताइए। तो कैस्पियन सागर है, और कैस विश्व की पूछ रहा है तो कैस्पियन सागर, और भारत में पूछेगा तो चिल्का झील उड़ीसा में, और विश्व की तो रूस में। भारत की सबसे बड़ी मीठे जल की झील, मीठे जल की झील तो उलर झील है, और वो कहाँ है? जम्मू कश्मीर में, उल्लर झील जम्मू कश्मीर, मीठे पानी उल्लर झील। विश्व की सबसे बड़ी ताज़े पानी की झील, विश्व की, एगो भारत एगो विश्व करके सब क्वेश्चन आ रहा है, तो विश्व की सबसे बड़ी ताज़े पानी की झील, तो विश्व की बात हो रही है तो हम सुपीरियर झील में को मारेंगे, सुपीरियर झील जो कि कहाँ पे है? अमेरिका में है। उसके बाद है पांचवा क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील का नाम पूछ रहा है, तो गोविंद सागर झील है कृत्रिम झील। चलिए छठा नंबर आता है, विश्व की सबसे गहरी झील कहाँ है? गहरी झील का नाम है बैकाल झील। विश्व की पूछ रहा है तो विश्व की बैकाल झील है, तो बैकाल झील रूस में है, रूस में। चलिए विश्व की सबसे बड़ी कृत्रिम झील का नाम बताइए, कृत्रिम, तो कृत्रिम झील वेलगा झील है जो कि कहाँ पे है? घाना में है, विश्व में है। और भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान, भारत का पूछ रहा है, विश्व का नहीं, भारत का है थार, जो कि कहाँ पे है? राजस्थान में है। उसके बाद नौ में है विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान, विश्व का, तो विश्व का हो जाएगा सहारा, सहारा रेगिस्तान कहाँ पे है? तो साउथ, तो अफ्रीका में है, साउथ अफ्रीका नहीं कहेंगे। दसवां है भारत का सबसे ऊंचा बांध है, भारत का सबसे ऊंचा बांध भाखड़ा बांध है, कहाँ पे है? सतलज नदी के पास है, सतलज नदी पर बनाया गया है। और सतलज नदी कहाँ पे बनी हुई है? तो पंजाब में बनी हुई है। चलिए ग्यारह नंबर है भारत का सबसे लंबा बांध, लंबा बांध है तो हीराकुंड बांध है, महानदी पर बना है उड़ीसा में, सबसे लंबा है। और विश्व का सबसे ऊंचा बांध है, विश्व का सबसे ऊंचा बांध है तो विश्व में जाएंगे तो रोगुंस्की हो जाएगा, वो कहाँ है? तज, तो वो है तजाकिस्तान में है, तजाकिस्तान में है और रूस के पास पड़ता है तजाकिस्तान, सबसे ऊंचा बांध है। चलिए भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात पूछ रहा है तो <clears throat> जोग या गोरसप्पा इसको कहेंगे और शरावती नदी के तट पर है, तो शरावती नदी पर बना हुआ है। और शरावती नदी सब कहाँ का एरिया है? तो कर्नाटक एरिया। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात यहाँ पर पूछ रहा है तो एंजिल है जो, और ये कहाँ पे है? वेनेजुएला में है। चलिए उसके बाद पंद्रह नंबर क्वेश्चन में आएंगे तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारत की सबसे लंबी नहर क्या है, कहाँ पे है लंबी नहर? तो लंबी नहर इंदिरा गांधी नहर को बोलते हैं और इंदिरा गांधी नहर भी बोलते हैं और राजस्थान राजस्थान नहर भी बोलते हैं। इंदिरा ये राजस्थान नहर राजस्थान में है। चलिए विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा का नाम बताइए, तो डेल्टा में है सुंदरबन डेल्टा, भारत में है सुंदरबन, जो कि गंगा नदी और जो कि ब्रह्मपुत्र साइड गंगा ब्रह्मपुत्र के मिलने से बनता है। विश्व की सबसे लंबी नदी, विश्व की पूछ रहा है तो विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी है और मिस्र में बहती है। और विश्व की सबसे चौड़ी नदी का नाम बताइए, तो चौड़ी नदी अमेजन नदी है जो कि बहाव की दृष्टि से बहुत लंबी बहुत बड़ी है और अमेजन नदी, और यह दक्षिण अमेरिका में पड़ती है। और विश्व की सबसे छोटी नदी तो डी नदी है, डी नदी है, डी नदी, और ये कहाँ पे है? तो ये भी संयुक्त राज्य अमेरिका में भी है और सबसे बड़ा और छोटा का रिकॉर्ड वहीं है। चलिए इसके बाद है विश्व का सबसे बड़ा नहर, नहर पूछ रहा है तो नहर में हम बोलेंगे स्वेज नहर को अठारह सौ अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में निर्मित इसे हुआ, अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में इसका निर्माण हुआ था। चलिए विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप का नाम यहाँ पूछ रहा है, नदी द्वीप, और नदी द्वीप विश्व के पूछ रहा है तो माजू माजुली होगा, माजुली, और विश्व की माजुली, और अपने देश में ही है माजुली, ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर है, ब्रह्मपुत्र नदी पर बनाया गया है नदी द्वीप, न, नदी द्वीप ब्रह्मपुत्र नदी के पास है और असम में है। और चलिए विश्व का सबसे छोटा नदी द्वीप, तो छोटा नदी द्वीप की बात आती है तो छोटा नदी द्वीप में उमानंद कहेंगे असम में, और बड़ा का और छोटा का दोनों रिकॉर्ड अपने ही देश में है। चलिए विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप के यहाँ पूछ रहा है तो महाद्वीप हम एशिया कहेंगे, और जिस महाद्वीप महाद्वीप में हम खुद रहते हैं वही महाद्वीप सबसे बड़ा है।
और सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप महाद्वीप है। इसके बाद पच्चीस नंबर में आता सबसे बड़ा एवं गहरा महासागर, सबसे बड़ा और गहरा तो प्रशांत महासागर है, तो प्रशांत महासागर। चलिए ठीक है। और 26 में विश्व का सबसे छोटा महासागर के पूछ रहा है, सबसे छोटा विश्व लेवल का है सबसे छोटा, तो आर्कटिक महासागर है। इसके बाद 27 नंबर में सबसे बड़ा द्वीप का नाम बताइए, सबसे बड़ा द्वीप तो ग्रीनलैंड द्वीप है। और ये कहाँ पे है? तो डेनमार्क है। और इसको मैप में देख सकते हैं, अलग है बिल्कुल। और इसके बाद 28 नंबर है, सबसे बड़ा द्वीप समूह का नाम बताइए, सबसे बड़ा द्वीप समूह, तो द्वीप समूह इंडोनेशिया द्वीप समूह है। चलिए 29 में आते हैं। ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन में कह रहा है कि सबसे बड़ा प्रायद्वीप है, तो सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा प्रायद्वीप है? तो अरब प्रायद्वीप है। और उसके बाद इसके बाद हम आएंगे झील के अंदर झील है। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन, झील के अंदर झील यानी many to, many to, many to यानी कनाडा में है। यह कहाँ पे है? कनाडा में। सबसे बड़ा जल डमरू मध्य का नाम बताइए, तो जल डमरू में डेविस जल डमरू मध्य है। और उसके बाद बत्तीस नंबर सबसे बड़ी खाड़ी है, तो सबसे बड़ी खाड़ी कहाँ पे है? तो मैक्सिको की खाड़ी को हम सबसे बड़ी खाड़ी बोलते हैं। उसके बाद क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश की बात हो रही है, तो सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा देश है? तो रूस है। चलिए थर्टी फोर में जाएंगे। थर्टी फोर कह रहा है, थर्टी फोर कह रहा है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा देश, तो सबसे छोटा देश वेंटिक वेटिकन सिटी है, वेटिकन सिटी। और भारत की सबसे लंबी सुरंग का नाम बताइए, लंबी सुरंग जवाहर सुरंग है और वो जम्मू कश्मीर में है। विश्व का सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी, व्यापारिक नदी जहाँ पे ज़्यादा पोर्ट है, ज़्यादा नावें चलती हैं, एक्सपोर्ट इम्पोर्ट ज़्यादा होता है, तो विश्व लेवल पर पूछ रहा है तो, तो हमें बताना होगा राइन नदी को, जर्मनी में बहती है। चलिए सैंतीस नंबर में विश्व की सर्वाधिक सीमाओं वाला देश का नाम बताइए, तो सीमाओं वाला देश है चीन है। चौदह देशों के साथ इसकी, इसकी सीमा मिलती है, चौदह देशों के साथ, चौदह देशों के साथ। उसके बाद में है विश्व में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील, सबसे अधिक ऊंचा पर जो झील स्थित है उसका नाम यहाँ पर पूछ रहा है, तो वह है टीटी काका। टीटी काका कहाँ पे है? तो दक्षिण अमेरिका में है। चलिए इसके बाद थर्टी नाइन में आते हैं। थर्टी नाइन में कह रहा है कि विश्व में सबसे निचले स्थान पर स्थित झील, नीचे यानी सबसे ऊंचा तो हो गया टिटिकाका और सबसे नीचे आ, आ रहे हैं तो मृत सागर है, प्रशांत महासागर में पड़ता है। तो ऊपर और नीचे दोनों हम देख लेंगे और दोनों विश्व लेवल पर टिटिकाका एगो है मृत सागर। और चालीस नंबर में कह रहा है उनतालीस के बाद, उनतालीस के बाद मिसप्रिंट हो गया है दोस्तों, तो यहाँ पे चालीस होना चाहिए। तो विश्व की सबसे ऊंची जागृत ज्वालामुखी, तो जागृत ज्वालामुखी का नाम इसका उत्तर हो जाएगा कोटोपैक्सी, इक्वाडोर में है, दक्षिण अमेरिका में पड़ता है इक्वाडोर।
जागृत ज्वालामुखी है कोटोपैक्सी। उसके बाद में इकतालीस नंबर, जो कि यहाँ पे नंबरिंग कुछ चेंज हो गया है, गड़बड़ा गया है। संसार का सबसे छोटा ज्वालामुखी का नाम बताइए। तो सबसे छोटा ज्वालामुखी ताल ज्वालामुखी है, वो कहाँ है? फिलीपींस में है, फिलीपींस में है। इसके बाद इसके बाद हम छोटा सा और आगे, थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे, ज़्यादा नहीं क्योंकि मैं खुद परेशान नहीं करना चाहता हूँ। और परेशानी क्या है, स्टूडेंट लाइफ में पढ़ना है तो परेशानी क्या है, यही हमारा कर्म है। चलिए उसके बाद आइए यहाँ से एक से लेके कुछ क्वेश्चन हम देखते हैं, कुछ पचास साठ और क्वेश्चन इसमें देखते हैं, जो इसका मेन टॉपिक होगा संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त संयुक्त राष्ट्र संघ तथा अन्य महत्वपूर्ण संगठन से जुड़े हुए इसमें महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे। राष्ट्र संघ इसमें देखेंगे, राष्ट्र संघ और महत्वपूर्ण अन्य संगठन से जुड़े हुए क्वेश्चन देखेंगे। तो आइए दोस्तों चलते हैं, तो नंबर वन में चलते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ, इसका मुख्यालय कहाँ है? तो न्यूयॉर्क में है। क्वेश्चन में ही दे दिया उत्तर। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी को हुई थी। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्थापक सदस्य देशों की संख्या कितनी है? तो इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी है बताइए? तो इक्यावन है, बावनवा सदस्य पोलैंड है, इक्यावन गो सदस्य देश है और बावनवा अभी जुटा है पोलैंड। इसके बाद तीसरा है संयुक्त राष्ट्र संघ के संविधान को क्या कहा जाता है? संयुक्त राष्ट्र संघ के संविधान को चार्टर कहा जाता है। इसमें कुल एक सौ एक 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 वन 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 अनुच्छेद है, एक सौ ग्यारह अनुच्छेद है तथा उन्नीस गो क्या है भाग है। चलिए चौथा नंबर में है वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य देशों की संख्या कितनी है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य देशों, देशों की संख्या पूछ रहा है तो एक सौ तिरानवे है, एक सौ तिरानवे, एक सौ तिरानवां सदस्य के में पूछेंगे तो दक्षिण सूडान, दक्षिण सूडान एक सौ तिरानवां सदस्य है। चलिए उसके बाद देखते हैं संयुक्त राष्ट्र या यूनाइटेड नेशंस नाम दिया था, किसने दिया था? संयुक्त राष्ट्र को यूनाइटेड नेशन नाम किसने दिया था? तो अमेरिकी राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट ने, फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट ने इसको नाम दिया था। चलिए इसके बाद छठा नंबर है, छठा नंबर संयुक्त राष्ट्र संघ के कुल मान्यता प्राप्त भाषाएं। इसमें भाषाएं कितने हैं जिस जिनका मान्यता प्राप्त है? तो छः छः भाषाएं हैं। तो वो भाषा का नाम भी हम आपको बता देते हैं। पहला नंबर में चीनी, चीनी है और दूसरा नंबर में है रूस, रूस है, चीनी भाषा है, रूसी भाषा है, अरबी भाषा है, स्पेनिश भाषा, अंग्रेजी भाषा है और फ्रेंच भाषा है। चलिए छः गो भाषा को अप्रूव किया है इन्होंने। और सातवां है संयुक्त राष्ट्र संघ की दो कार्यकारी भाषा है, कार्यकारी भाषाएं क्या पूछ रहा है तो अंग्रेजी और फ्रेंच है। कार्यकारी भाषा में अंग्रेजी और फ्रेंच है। तो दोस्तों एक मिनट का ब्रेक, एक सेकंड का ब्रेक।
चलिए उसके बाद हम देखेंगे आठवां नंबर, संयुक्त राष्ट्र की कार्य कार्यपालिक और व्यवस्थापिका को, कार्यपालिका तथा व्यवस्थापिका को क्या कहते हैं? <clears throat> तो इसका कार्यपालिका और व्यवस्थापिका को क्या कहते हैं बताएं। तो कार्यपालिका को सुरक्षा परिषद कहते हैं और व्यवस्थापिका को महासभा कहते हैं। चलिए नौ नंबर में आता है, संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद में कुल कितने सदस्य होते हैं? सुरक्षा परिषद में कुल सदस्य पूछ रहा है, तो सुरक्षा परिषद में कुल पंद्रह सदस्य होते हैं, जिसमें से पाँच अस्थायी तथा दस पाँच अस्थायी अर्थात दस अस्थायी होते हैं। चलिए इसके बाद है दस नंबर क्वेश्चन में आते हैं। दस नंबर दस नंबर में कहता है कि सुरक्षा परिषद के पांच अस्थायी सदस्य कौन कौन है? पांच अस्थायी सदस्य, अस्थायी में पाँच गो और नॉन अस्थायी यानी अस्थायी में दस गो। तो अस्थायी वाला का नाम पूछ रहा है यहाँ पे, तो अमेरिका है, रूस है, देखिए सब बड़ा बड़ा ही विकसित देश हैं। अमेरिका है, रूस है, ब्रिटेन है, फ्रांस है, चीन। अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस, चीन। अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस, चीन। अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस, चीन। चलिए इसके बाद है संयुक्त राष्ट्र संघ के संयुक्त परिषद का अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो दो वर्ष होता है, अस्थायी का दो वर्ष होता है। चलिए बारह नंबर में क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र राष्ट्र संघ में सर्वप्रथम हिंदी में भाषण देने वाला प्रथम व्यक्ति कौन थे? हिंदी में भाषण देने वाले, तो हिंदी में भाषण देने वाले प्रथम व्यक्ति का नाम है वो अटल बिहारी वाजपेयी। चलिए तेरह नंबर में बीटो, यानी इसको क्या बोलते हैं, स्थानीय सदस्यों को प्राप्त निषेधात्मक शक्ति, इसको बीटे बीटो कहते हैं। बीटो, इसे क्या कहते हैं, बीटो, बीटो का प्रयोग किया। बीटो को प्राप्त निषेधात्मक निषेधात्मक शक्ति का सर्वाधिक बार प्रयोग किया कौन सा? सोवियत संघ ने किया। सबसे ज़्यादा बीटो शक्ति का प्रयोग सोवियत संघ के द्वारा ही किया गया। चलिए हम इसको और जूम जूम करते हैं थोड़ा। आइए आगे क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> बीटो हो गया। अमेरिका ने सर्वप्रथम बीटो का प्रयोग किया था कब? तो आ, कब किया था बताएं? उन्नीस सौ इकहत्तर में किया था, रोडेशिया के प्रश्न पर, रोडेशिया के प्रश्न पर किया था। उसके बाद संयुक्त राष्ट्र की प्रथम महिला अध्यक्ष का नाम बताइए। महिला अध्यक्ष, संयुक्त राष्ट्र की महिला अध्यक्ष तो श्रीमती विजया लक्ष्मी पंडित कब बनी थी? उन्नीस सौ तिरपन में बनी थी। और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल संख्या बताइए। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल संख्या बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और उनकी संख्या होती है पंद्रह। और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल संख्या पंद्रह होती है और उनका कार्यकाल होता है नौ वर्ष, यानी एक न्यायाधीश नौ वर्ष तक रह सकते हैं।
चलिए उसके बाद सत्रह नंबर क्वेश्चन में हम देखेंगे, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव प्रथम त्रिगवेली का कार्यकाल बताइए। प्रथम त्रिगवेली जो थे, त्रिगवेली, उनका कार्यकाल पाँच वर्ष का था, पाँच वर्ष का था। नॉर्मल सा क्वेश्चन है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जिसकी स्थापना तीन तीन अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय तीन अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस, याद कर लें तीन अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस। इसका मुख्यालय पूछ रहा है यहाँ पे, तो इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय हेग में है, और हेग कहाँ है? नीदरलैंड है। चलिए संयुक्त राष्ट्र संघ के <clears throat> वर्तमान आठवां महासचिव, आठवां महासचिव, आठवां महासचिव वान की मून दक्षिण कोरिया, वान की मून दक्षिण कोरिया। बीसवां नंबर है संयुक्त राष्ट्र के महासचिव कोफी अन्ना, कोफी अन्ना थे, कहाँ के थे? संयुक्त राष्ट्र के महासचिव भी थे और इनका नाम था कोफी अन्ना, और कहाँ के थे? वो एक घाना के थे, घाना, घाना देश है वहाँ के थे। संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रथम बैठक कब हुई थी? प्रथम बैठक कब हुई थी? तो 10 जनवरी उन्नीस सौ छियालीस को लंदन में हुई थी। 10 जनवरी उन्नीस सौ छियालीस को कहाँ हुई थी? लंदन में हुई थी। चलिए बाईस नंबर हम क्वेश्चन देखेंगे। बाईस नंबर कह रहा है तो ओपेक, O P E C, OPEC की स्थापना कब हुई थी? ओपेक की स्थापना कब हुई थी? तो 1960 में हुई थी, और कहाँ हुई थी? बगदाद में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? तो इसका मुख्यालय वियना में है, और वियना कहाँ पड़ता है? तो ऑस्ट्रिया में पड़ता है, ऑस्ट्रेलिया नहीं ऑस्ट्रिया। चलिए तेईस नंबर है, उन्नीस सौ सैंतालीस में स्थापित गेट जी ए डबल टी का स्थान डब्ल्यू टी ओ ने लिया। कब लिया? गेट का स्थान डब्ल्यू टी यानी W T O world world W T O तो ट्रेड, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को पहले गेट बोलते हैं, और इसका नाम कब चेंज किया गया, कहने का मतलब ये है। तो नियम नाम चेंज हुआ है उन्नीस सौ पंचानवे में, यानी एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में इसका नाम गेट से डब्ल्यू टी ओ कर दिया गया उन्नीस सौ पंचानवे। याद रखें, बहुत इंपॉर्टेंट है। डब्ल्यू टी ओ डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय कहाँ है? तो जेनेवा में है। उत्तर दिख रहा है। वर्तमान में इसके सदस्यों की संख्या कितनी है? तो वर्तमान में इसके सदस्यों की संख्या 159 है, और एक सौ उनसठवां यानी वन फिफ्टी नाइनवां सदस्य देश तजाकिस्तान है, तजाकिस्तान है। चलिए उसके बाद पच्चीस नंबर, खाद्य एवं कृषि संगठन एफ ए ओ अस्तित्व में आया। कब अस्तित्व में आया? पच्चीस नंबर, तो सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को अस्तित्व में आया। और इसका मुख्यालय कहाँ है? रोम। रोम कहाँ पे पड़ता है? तो इटली में पड़ता है। चलिए यूरोपीय संघ वर्तमान सदस्य संख्या, यूरोपीय संघ यानी यूरोपीय संघ वर्तमान सदस्य संख्या कितना है? अट्ठाईस। अट्ठाईस की स्थापना होती है। यूरोपीय संघ की स्थापना तो ट्वेंटी सिक्स का हो जाएगा, उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी को हुई थी। इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में पड़ता है।
उन्नीस सौ सत्तावन। चलिए, गुट निरपेक्ष आंदोलन non alignment movement N E M की स्थापना कब हुई थी? गुट निरपेक्ष आंदोलन की स्थापना तो इसका हम बता रहे हैं 1961 में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? तो बेलग्रेड में हुई थी। और ये बेलग्रेड कहाँ पे है? तो युगोस्लाविया में पड़ता है, युगोस्लाविया में पड़ता है। चलिए इसके बाद आगे देखते हैं गुट, आगे देखते हैं गुट निरपेक्ष आंदोलन जिसकी सदस्य संख्या 120 है कि संस्थापक, संस्थापक का नाम बताइए। तो संस्थापक पंडित नेहरू, नासिर एवं मार्शल टीटो। गुट निरपेक्ष आंदोलन, गुट निरपेक्ष आंदोलन के एक सदस्य 120, इसके संस्थापक, इसके संस्थापक पंडित नेहरू, नासिर तथा मार्शल टीटो थे, तीन आदमी थे। इसके बाद है दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, इसको सार्क बोलते हैं। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन की स्थापना कब हुई थी? सार्क, शॉर्टकट में देखें, सार्क की स्थापना कब हुई थी? 7-8 दिसंबर उन्नीस सौ पचासी ईस्वी को। उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ पचासी में याद रखें सार्क की स्थापना। और इसका मुख्यालय काठमांडू में है। सार्क नेपाल काठमांडू में पड़ता है। इसके बाद है तीसवा सार्क, इसको दक्षिण भी कहते हैं, ये शिखर सम्मेलन होता है सार्क। उन्नीस सौ पचासी में इसका, अ, क्या हुआ था, इसका, अ, उद्घाटन हुआ था। और इसके आठ सदस्य देश होते हैं। अफगानिस्तान आठवां सदस्य देश कौन सा है? तो आठवां है आपका, तो आठों का नाम यहाँ पूछ रहा है, आठों देश का आठ सदस्य देश, आठों का नाम यहाँ पे हम बोलेंगे दोस्तों, ध्यान से रखें। आठवां सार्क यानी दक्षिण के आठ सदस्यों का नाम इस प्रकार है। भारत है, मालदीव है दो नंबर, तीन नंबर में पाकिस्तान है, चार नंबर में श्रीलंका है, पाँच नंबर में बांग्लादेश है, छः नंबर में भूटान है, सात नंबर में नेपाल है, आठ नंबर में पाकि अफगानिस्तान है। तो भारत, मालदीव, पाकिस्तान तीन गो एक साथ, भारत, मालदीव, पाकिस्तान और श्रीलंका, बांग्लादेश, भूटान और नेपाल तथा अफगानिस्तान। ऐसे याद करें। भारत यानी भारत हमारे पड़ोसी देश अगल बगल में है, तो पाकिस्तान याद कर ले, पाकिस्तान पड़ोसी नंबर वन पड़ोसी और ज्वलनशील पड़ोसी, और श्रीलंका अच्छा पड़ोसी, बांग्लादेश कुछ हद तक अच्छा पड़ोसी, भूटान अच्छा पड़ोसी, नेपाल सबसे अच्छा पड़ोसी, और अफगानिस्तान वो भी पड़ोसी है लेकिन थोड़ा पड़ोसी का पड़ोसी ज़्यादा है। चलिए, तो भारत, मालदीव, पाकिस्तान, श्रीलंका, श्रीलंका, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल तथा अफगानिस्तान, ये क्या है, सार्क में आते हैं। चलिए चलिए इसके बाद है NATO, the North Atlantic Treaty Organization, NATO, North the North Atlantic Treaty Organization, इसकी स्थापना पूछ रहा है कब हुई थी, नाटो की स्थापना कब हुई थी? बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ उनचास, यानी हमारा देश जो आज़ाद हुआ था उससे दो दो साल के बाद नाटो की स्थापना हो गई थी और इसके सदस्यों की संख्या अट्ठाईस है। चलिए, दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संघ एशियन, एशियन की स्थापना, एशियन दक्षिण पूर्व एशियाई यानी दक्षिण और पूरब, दक्षिण दिशा को इंडिकेट करे ध्यान में, और पूरब एशियाई राष्ट्रों की स्थापना, इसकी स्थापना पूछ रहा है तो स्थापना इसकी कब हुई थी? तो 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी और इसके केंद्रीय सचिवालय जकार्ता में है इसका। कहाँ का? तो एशियन, एशियन की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी। सचिवा इसका सचिवालय जकार्ता में है। तैंतीस नंबर में आते हैं अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, वर्तमान सदस्य इसकी संख्या है एक सौ पचासी। इसकी स्थापना कब हुई थी? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना पूछ रहा है तो उन्नीस सौ उन्नीस में हुई थी, जिस समय जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था उस तरह से अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना उस समय हुई थी। उसका मुख्यालय जिनेवा में है। थर्टी फोर में आता है एशियाई विकास बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक यानी एडीबी, एडीबी, एडीबी की स्थापना पूछ रहा है तो एडीबी की स्थापना उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस छियासठ में हुई थी। इसका मुख्यालय मनीला है, एडीबी का मुख्यालय मनीला है। एपेक बहुत इंपॉर्टेंट, एपेक APEC, एपेक की स्थापना कब हुई थी? तो एपेक दोस्तों सात नवंबर उन्नीस सौ नवासी को, सात नवंबर उन्नीस सौ नवासी को एपेक की स्थापना हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय सिंगापुर है। चलिए इसके बाद हम देखेंगे एपेक के बाद हम देखेंगे दोस्तों उन्नीस सौ छत्तीस नंबर देखेंगे, उन्नीस सौ पैंतालीस में स्थापित विश्व बैंक तथा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ का मुख्यालय मुख्यालय पूछ रहा है। तो छत्तीस नंबर का वाशिंगटन डीसी में इसका हो जाएगा मुख्यालय। आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ पे है? वाशिंगटन डीसी। इस सैंतीस नंबर में है विश्व बैंक, विश्व बैंक की बात हो रही है। विश्व बैंक वर्तमान में इसके सदस्य सदस्यों की संख्या एक सौ अट्ठासी है, का नाम है। विश्व बैंक के सदस्यों की संख्या कितनी है? एक सौ अट्ठासी। इसका नाम है क्या? तो अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण विकास bank, I I B R D, I B R D विश्व बैंक। आई फिर से इस पर देखेंगे एक सौ अट्ठासी है। विश्व बैंक के वर्तमान सदस्य एक सौ अट्ठासी है और इसका मुख्यालय कहाँ है? और इसका मुख्यालय नहीं, इसको शॉर्टकट में आई बी आर डी बोलते हैं। इसके बाद डब्ल्यू एच ओ आ रहा है, वर्ल्ड वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अड़तालीस, यानी आज़ादी के एक साल बाद उन्नीस सौ अड़तालीस डब्ल्यू एच ओ की स्थापना। रेड क्रॉस की स्थापना अठारह सौ तिरसठ, यानी रेड क्रॉस पुराना संस्था है डब्ल्यू एच ओ के मुकाबले, तो रेड क्रॉस तिरसठ और उन्नीस सौ अड़तालीस में डब्ल्यू एच ओ, और ये दोनों का मुख्यालय कहाँ है? तो ये दोनों का मुख्यालय जिनेवा में पड़ता है। और जिनेवा भाई कहाँ है? तो स्विट्जरलैंड में पड़ता है। चलिए चालीस नंबर देखिए, इसरो, इसरो जिसकी स्थापना कब हुई थी? हम पढ़ाए हुए थे पिछला वीडियो में था, तो उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी इसरो की स्थापना सड़सठ में। यूनेस्को की स्थापना उन्नीस सौ छियालीस में हुई थी। और इसरो और यूनेस्को ये दोनों का मुख्यालय कहाँ पे है? ये दोनों का मुख्यालय है पेरिस में है। चलिए इसके बाद है इकतालीस नंबर में आता है। इकतालीस नंबर में कह रहा है कि उन्नीस सौ पैंतालीस में स्थापित अरब लीग का मुखिया मुख्यालय, अरब लीग जो उन्नीस सौ पैंतालीस में, अरब लीग की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पैंतालीस का। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो काहिरा में है। इसका मुख्यालय कहाँ है? काहिरा में है। ओ काहिरा, काहिरा देश का नाम है। चलिए इसके बाद हम देखेंगे फोर्टी टू देखेंगे। फोर्टी टू में कह रहा है विश्व बैंक की स्थापना हुई थी, कहाँ कब हुई थी? तो दिसंबर उन्नीस सौ पैंतालीस में विश्व कप, विश्व कप नहीं, विश्व बैंक उन्नीस सौ पैंतालीस, विश्व वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक जिसके आ, आ, जिसके अभी बदले हुए हैं, इस साल चेंजिंग हुआ है इसके विश्व बैंक के हेड को। इसके बाद फोर्टी थ्री में आते हैं अंतर्राष्ट्रीय विकास बैंक I D A की स्थापना, अंतर्राष्ट्रीय विकास बैंक इसकी स्थापना 24 सितंबर उन्नीस सौ साठ ईस्वी को हुआ था। 24 सितंबर उन्नीस सौ साठ ईस्वी को हुआ था। चलिए चौवालीस नंबर, विश्व बैंक की तीसरी खिड़की, विश्व बैंक की तीसरी खिड़की यानी रियायती ऋण देने वाली खिड़की को कहा जाता है, तीसरी खिड़की को कहा जाता है तो अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ आईडीए को कहा जाता है। तीसरी खिड़की आईडीए को कहा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ की स्थापना, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी सत्ताईस दिसंबर को हुई थी, सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को हुई थी। और कभी कभी पूछ देता है इसका मुख्यालय कहाँ है, तो इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। चलिए हो गया। उसके बाद पैंतालीस नंबर, आईएमएफ के वर्तमान सदस्य संख्या कितना है? आईएमएफ के वर्तमान सदस्य संख्या तो forty six, forty six one eight seven है, एक सौ सतासी है, एक सौ सतासी आईएमएफ के वर्तमान सदस्य एक सौ सतासी। चलिए फोर्टी सेवन, दीर्घकालीन तथा अल्पकालीन ऋण उपलब्ध कराता है, कौन कराता है? तो विश्व बैंक तथा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। दीर्घकालीन यानी छोटा ऋण और बड़ा ऋण उसको बोलते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक कराता है। इब्सा आई बी एस ए, इब्सा की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? तो इब्सा की स्थापना 2003 में हुई थी। और सदस्य, इसके सदस्य देश कौन कौन से हैं? 2003 में इब्सा, इब्सा याद कर लें, इब्सा आई बी एस ए, इसकी स्थापना हुई थी 2003 में। और इसके सदस्य भारत है, ब्राज़ील है और दक्षिण अफ्रीका है। ब्राज़ील और दक्षिण अफ्रीका ये दोनों, ये दोनों एक ही पास है और भारत है। चलिए इब्सा याद रखें। चलिए उसके बाद में 49 में हम चलते हैं। 49 में कह रहा है कि यूनिसेफ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूनिसेफ की स्थापना के बारे में पूछ रहा है हमसे। तो यूनिसेफ की स्थापना 1946 में हुई थी। 1946 यानी इसके यूनिसेफ की स्थापना हुई, अंग्रेज हमारे देश देश छोड़ के चले गए। 1946 में यूनिसेफ की स्थापना होती है और इसका मुख्यालय कहाँ बनाया गया है? तो न्यूयॉर्क में बनाया गया। चलिए 50 नंबर, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रमुख प्रहरी कहा जाता है। व्यापार का प्रहरी किसको कहते हैं? तो इसे बोलते हैं डब्ल्यू टी ओ को बोलते हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को बोलते हैं, विश्व व्यापार संगठन को, यानी जितना व्यापार होता है उसका पहरा देता है। चलिए विश्व व्यापार वर्ल्ड डब्ल्यू टी ओ का प्रथम मंत्री स्तरीय सम्मेलन हुआ था। मंत्री स्तरीय सम्मेलन प्रथम बार कब हुआ था? तो 51 सिंगापुर में हुआ था, दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में, दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में। चलिए बावन नंबर में कह रहा है विश्व पर्यटन निगम डब्ल्यू टी ओ की स्थापना, विश्व पर्यटन निगम डब्ल्यू टी ओ की स्थापना हुई थी तो 1926 में हुई थी, 1926 में हुई थी डब्ल्यू टी ओ की स्थापना। चलिए इसके बाद आता है राष्ट्रमंडल कॉमनवेल्थ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर एग्जाम में क्वेश्चन क्वेश्चन ही कभी कभी पूछ देता है। कॉमनवेल्थ की स्थापना पूछ देता है, तो कॉमनवेल्थ यानी राष्ट्रमंडल, तो इसकी स्थापना हुई थी 1926 में, 1926 में याद रखें। और उसके बाद चौवन है भारत राष्ट्रमंडल का सदस्य बना, भारत राष्ट्रमंडल का सदस्य बना कब बना? तो उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में बना, उन्नीस सौ उनचास में बना। चलिए पचपन है यूरोपीय आर्थिक समुदाय ई ई सी अस्तित्व में आया, कब आया? यूरोपीय आर्थिक समुदाय ई ई सी अस्तित्व में कब आया था? तो अस्तित्व में आया ये 25 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को, जब रोम के साथ समझौता हुआ ना, तब जाके ई ई सी अस्तित्व में आ गया। आप सोचा कि जो हमारा कोई उपाय नहीं हो, हमको अस्तित्व में आना ही पड़ेगा। चलिए इसका 56 में आते हैं, यूरोपीय आर्थिक, यूरोपीय आर्थिक समुदाय का मुख्यालय पूछ रहा है, यूरोपीय आर्थिक समुदाय का मुख्यालय तो ब्रुसेल्स में है। यूरोपीय, यूरोपीय आर्थिक समुदाय का मुख्यालय ब्रुसेल्स में है। और ये ब्रुसेल्स कहाँ पर पड़ता है? तो ब्रुसेल्स बेल्जियम में पड़ता है। 57 वर्तमान में यूरोपीय आर्थिक समुदाय ई ई सी की सदस्य संख्या बताएं। यूरोपीय आर्थिक समुदाय ई ई सी की सदस्य संख्या, तो इसका मुख्यालय तो ब्रुसेल्स में याद कर लिए, और इसका, इसके सदस्यों की संख्या पूछ रहा है, तो इसके सदस्यों की संख्या अट्ठाईस है, याद रखें अट्ठाईस। उसके बाद यूरो मुद्रा का चलन बारह देशों में शुरुआत हुआ, चलिए अच्छी बात है। और बारह दिसंबर को शुरुआत हुआ, बारह देशों में शुरुआत हुआ, तो कब शुरुआत हुआ? तो एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को, एक ट्रिपल नाइन, वन ट्रिपल नाइन को शुरुआत हुआ। यूरो मुद्रा, यूरो का प्रचलन नहीं होता, यूरो का प्रचलन बारह को देश में चल रहा है। कब हुआ था? तो उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था। वर्तमान में यूरो कितने यूरोपीय क्षेत्रों की मुद्रा हो गई है? यूरो जो है कितने यूरोपीय क्षेत्र के, यूरो जो महादेश है, यूरोपीय महादेश है, कितने क्षेत्र की मुद्रा हो गई है? तो अठारह क्षेत्रों की मुद्रा हो गई है। पहले बारह था, अब अठारह हो गया है, यानी चलिए कुछ बढ़ गया है। चलिए साठ नंबर में आता है सार्क। सार्क, सार्क का प्रथम शिखर सम्मेलन हुआ था। सार्क का प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में ढाका में हुआ था, और ढाका बांग्लादेश है। उसके बाद में सार्क के प्रथम शिखर सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? सार्क के प्रथम शिखर, सार्क जो है इसके प्रथम शिखर सम्मेलन तो ढाका में तो सम्मेलन हो गया, और इसका अध्यक्ष का नाम पूछ रहा है, तो अध्यक्ष, अध्यक्ष का नाम हम बता रहे हैं, अध्यक्ष का नाम है H M Ershad, H M Ershad, H M Ershad. चलिए अध्यक्ष हो गए। चलिए इसके अध्यक्ष के बाद अब आते हैं बासठ ने रेड क्रॉस, रेड क्रॉस दिवस ये कब मनाया जाता है? आठ मई को मनाया जाता है। इसके संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक हेनरी ड्यूराट, हेनरी ड्यूराट। चलिए उसके बाद में आर्थिक संगठन ब्रिक्स की स्थापना कब हुई थी? ब्रिक्स की स्थापना, तो ब्रिक्स की स्थापना 2009 में हुई थी और रोम नौ में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? तो रूस में हुई थी। चलिए अच्छा बात है। ब्रिक्स, एमनेस्टी, एमनेस्टी इंटरनेशनल का संगठन, एमनेस्टी, एमनेस्टी इंटरनेशनल का गठन लंदन में किया गया। तो कब किया गया? तो लंदन में पीटर वेसन्स के द्वारा किया गया। 28 मई उन्नीस सौ इकसठ को किया गया, 28 मई उन्नीस सौ इकसठ को किया गया। इसके बाद पैंसठ में एमनेस्ट, एमनेस्टी इंटरनेशनल को शांति का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था। कब प्राप्त हुआ हो? कब कब प्राप्त हुआ? तो उन्नीस सौ सतहत्तर में प्राप्त हुआ। और इसकी स्थापना किसने की है? तो पीटर बेसन्स द्वारा इसकी स्थापना किया गया था उन्नीस सौ इकसठ में। और उन्नीस सौ सतहत्तर में, उन्नीस सौ सतहत्तर में इंटरनेशनल का इसका नोबेल पुरस्कार इनको प्राप्त हुआ। याद कर लें। एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्य मुख्य उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य क्या है? किस थीम पर काम करता है? तो इसका उद्देश्य है, और इसका उद्देश्य है मानवाधिकार के हनन की जांच करना। जितना भी अगर मानव का अधिकार है उसका अगर हनन होता है तो उसको जांच करता है एमनेस्ट, एमनेस्टी इंटरनेशनल। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन मिला, उद्देश्य हो गया। उसके बाद में इंटरपोल आते हैं, अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन। इंटरपोल अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना बता रहे हैं, इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों 1923 में। और पूछा जाता है इसका मुख्यालय कहाँ है? तो लियोन में है, फ्रांस के लियोन में, फ्रांस। 1923 में इंटरपोल की स्थापना, तेईस बहुत पहले हो चुकी है। चलिए नाम, उसके बाद ना गुट निरपेक्ष आंदोलन का सचिवालय नाम, गुट निरपेक्ष आंदोलन का सचिवालय कहाँ है? नाम तो इसका है काठमांडू में है, काठमांडू। चलिए उसके बाद में नाटो, उत्तर अटलांटिक समझौता संगठन का मुख्यालय, नाटो का मुख्यालय कहाँ है? तो नाटो का मुख्यालय ब्रुसेल्स में है, ब्रुसेल्स में है। चलिए एक क्वेश्चन और छूट गया, 69, अरब लीग, अरब लीग के वर्तमान सदस्य, अरब लीग के वर्तमान सदस्य संख्या कितनी है? तो इसकी संख्या है अभी 22 है, 22 है, 22 है, 22 है। और नाटो का मुख्यालय कहाँ है? ब्रुसेल्स। आसियान, आसियान का गठन कब हुआ था? A S E A N, ASEAN का गठन हुआ था 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी को, 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी को। और इसका मुख्यालय कहाँ है? मुख्यालय सड़सठ में तो इसका स्थापना हो गया। और इसका मुख्यालय कहाँ हम बताएंगे? तो इसका मुख्यालय है जकार्ता में, जो कि कहाँ पड़ता है? इंडोनेशिया में पड़ता है। चलिए बहुत थोड़ा सा बचा हुआ है, आइए चलते हैं दोस्तों। टाइम मत देखिए, टाइम देखिएगा तो पढ़ाई नहीं हो पाएगी।
तिहत्तर, एपेक, एपेक के वर्तमान में सदस्य देशों की संख्या कितनी है? एपेक के वर्तमान में सदस्य देशों की संख्या तो इक्कीस है, एपेक इक्कीस अभी वर्तमान में चल रहा है। और उसके बाद NAFTA, N A F T है, नाफ्टा की स्थापना कब हुई थी? तो नाफ्टा की स्थापना बिरानवे में हुई थी, उन्नीस सौ बिरानवे में, उन्नीस सौ बानवे, बिरानवे जो भी कहें। उसके बाद में पचहत्तर नंबर आता है जी एट, जी एट की स्थापना पूछ रहा है, तो जी एट की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई थी जी एट की स्थापना। चलिए इसके बाद है जी एट के बाद हम चलते हैं सेवेंटी सिक्स पर आते हैं। सेवेंटी सिक्स, जी एट का पहला शिखर सम्मेलन कब हुआ था? जी एट, जी एट का शिखर सम्मेलन पूछ रहा है, तो शिखर सम्मेलन पचहत्तर में, सॉरी पचहत्तर में नहीं हुआ था। जी एट, जी एट का शिखर सम्मेलन पूछ रहा था। शिखर सम्मेलन पेरिस के निकट रम्बो, पेरिस के निकट हुआ था, रम्बो निलेट में, रम्बो निलेट, रम्बो निलेट, रम्बो निलेट में हुआ था उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी को। चलिए, और जी एट की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना पचहत्तर में और, और रम्बो निलेट में इसकी अथी हुआ था, क्या बोलते हैं कि इस, इसकी क्या हुआ था, शिखर सम्मेलन हुआ था। उसके बाद है सतहत्तर, D eight, developing eight, development, D A, D eight इसको डेवलपिंग, डेवलपिंग एट, एट इसको बोलते हैं। इसका गठन पूछ रहा था, इसका गठन कब हुआ था? तो इसका गठन हमको जहाँ तक याद है उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था। और कहाँ हुआ था? इस्तांबुल में, इस्तांबुल में हुआ था संतानवे में। G twenty five, G fifteen, G fifty की स्थापना, जी फिफ्टी की स्थापना कब हुई थी? तो अठहत्तर, जी फिफ्टी की स्थापना, अठापना, स्थापना इसकी एटी नाइन में हुई थी, एटी नाइन जी फिफ्टी, तो उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ नवासी इसमें। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो जिनेवा में है। इसके बाद में है अकाउंट अन अकडाट, ऑकडांट इसको बोलते हैं, U N C T A D, U N C T A D, U S C, U N C T A D, अंक डॉट इसको बोलेंगे। अंक डॉट की स्थापना कब हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखें। अंक डॉट की स्थापना पूछ रहा है, तो अंक डॉट की स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? जनेवा में है। और इसके अंक डॉट जो है ना, इसके प्रतिपादन का, प्रतिपादन का श्रेय किनको जाता है? तो इसके प्रतिपादन का श्रेय डॉक्टर राउल प्रेविस को जाता है, राउल प्रेविस को जाता है, डॉक्टर राउल प्रेविस को जाता है। इसके बाद 81 में आते हैं। 81 में दोस्तों कह रहा है कि 81 में है C T B T, C T B T इसको हम बोलेंगे, कोष्ठ में ब्रैकेट में लिखा हुआ है, व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि संगठन, व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि संगठन सीटीबीटी की स्थापना पूछ रहा है। तो सीटीबीटी की स्थापना उन्नीस नवंबर उन्नीस सौ छियानवे को हुआ था। उन्नीस नवंबर उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ छियानवे को हुआ था। चलिए, अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम आईएफएससी की आईएफसी, आईएफसी की स्थापना कब हुई थी? आईएफसी की स्थापना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी और इसके मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में उन्नीस सौ उन्नीस सौ छप्पन में I F I F C की स्थापना आई एफ सी उन्नीस सौ छप्पन, इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। उसके बाद तिरसठ है, तिरासी है, चोगम, चोगम राष्ट्र राष्ट्रमंडलीय राष्ट्राध्यक्ष सम्मेलन, राष्ट्रमंडलीय राष्ट्राध्यक्ष सम्मेलन जिसको चोगम बोलते हैं, इसका मुख्यालय कहाँ है? चोगम का मुख्यालय कहाँ है? तो चोगम का मुख्यालय स्टान स्ट्रांसबर्ग में है, स्ट्रांसबर्ग में। चोगम का मुख्यालय कहाँ है? स्ट्रांसबर्ग में है। इसके बाद 84 आर्थिक सहयोग और विकास संगठन, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन OECD, OECD की स्थापना हुई थी। आर्थिक सहयोग और विकास संघ OECD की स्थापना उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुई थी और इसका मुख्यालय फ्रांस में है, पेरिस में पड़ता है। फ्रांस कहाँ पर पड़ता है? पेरिस में। तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों लास्ट हो गया मेरा यहीं पे और लास्ट हो गया। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लग रहा है। और अच्छा के साथ साथ दोस्तों अगर आप कहीं जा रहे हैं, कहीं मान लीजिए खाना बना रहे हैं, चाहे कुछ भी कर रहे हैं, तो रिवीजन के तौर पे इसे रट्टा मारते रहिए। मारते अगर आपके कान में इसकी ध्वनि जाएगी ना, मेरी ध्वनि जाएगी और सही सटीक उत्तर जाएगा ना, तो मेमोरी को क्या होता है, मेमोरी एब्जॉर्ब करता है क्वेश्चन का आंसर एब्जॉर्ब करेगा। जैसे मेमोरी ऑब्जर्व किए रहेगा और क्वेश्चन जैसे आपके सामने आएगा एग्जाम में, तो आपके ऑब्जर्वेशन शक्ति मजबूत है तो आपने तुरंत टिक कर दीजिएगा। इसलिए आप देखते रहें। और इतना मेहनत करने के बावजूद अगर आप चैनल मेरा सब्सक्राइब नहीं कर पा रहे हैं तो बहुत दुख की बात है दोस्तों। फिर से मैं हाथ जोड़ के गुजारिश करता हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और नए नए दोस्तों में सब्सक्राइब इसको फैलाएं, शेयर करें ताकि मेरे चैनल का ग्रोथ हो और आप लोग के पास अच्छे अच्छे कंटेंट आए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे पांचवा पार्ट में। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, थैंक यू, नमस्कार।